Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम Hindi शिक्षण के प्रश्न। तो आज कितने कर पाएँगे आप? तो इससे क्या है, प्रश्न जो है वो मैंने ट्वेंटी ही लिए हैं, लेकिन फिर भी यहाँ से आपका आकलन जो है वो होता रहेगा और कंसेप्ट जो है वो भी आपके क्लियर होते रहेंगे। क्वेश्चन वन है, मूल्यांकन उपयोगी है। मूल्यांकन उपयोगी है विद्यार्थी की प्रगति जानने में, विद्यार्थी की कक्षा उपस्थिति जानने में, विद्यार्थी के आचरण जानने में, या इनमें से सभी। तो इवैल्यूएशन जो है वो क्यों उपयोगी होता है? तो आपको आंसर देना है, विद्यार्थी की जो प्रगति है उसको जानने के लिए मूल्यांकन उपयोगी रहता है, विद्यार्थी की कक्षा में उपस्थिति जानने के लिए, उसका आचरण जानने के लिए, या इनमें से सभी। तो देखिए इसका आंसर जो है वो क्या होगा, मूल्यांकन जो है वह विद्यार्थी की जो ओवरऑल प्रगति है उसको जानने के लिए उपयोगी होता है। नेक्स्ट है, यदि कोई विद्यार्थी अशुद्ध लिखता है जो आप, तो आप क्या उपचार करेंगे? यदि कोई विद्यार्थी लिखने में अशुद्धता दिखा रहा है तो आप क्या उपचार करेंगे? निदानात्मक परीक्षण करेंगे, उपचारात्मक परीक्षण करेंगे, माँ-बाप से शिकायत करेंगे या उसे दंड देंगे। तो देखिए हमें बिल्कुल भी सी और डी ऑप्शन नहीं चुनना है किसी भी कंडीशन में, ठीक है, क्योंकि हमें बच्चा जो है उसको केंद्र में रखना है, तो हम बच्चे की तो बुराई नहीं कर सकते। अब वो राइटिंग में गलत लिख रहा है, राइटिंग उसकी गलत है, अशुद्धता दिखा रहा है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें करना होगा उपचारात्मक परीक्षण, ठीक है, क्योंकि निदानात्मक परीक्षण से तो हमने जान लिया कि राइटिंग उसकी गलत हो रही है, वह अशुद्धता कर रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, उसका उपचार करेंगे उपचारात्मक परीक्षण से। नेक्स्ट है, आदर्श वाचन किया जाता है। आदर्श वाचन किया जाता है अध्यापक द्वारा, छात्र द्वारा, सामूहिक रूप से या मन ही मन में। तो हम देखते हैं कि व्यक्तिगत वाचन जो है वो दो टाइप का होता है, एक होता है आदर्श वाचन और एक होता है अनुकरण वाचन, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आदर्श वाचन जो है वो किया जाता है अध्यापक द्वारा और अनुकरण वाचन जो है वो किया जाता है शिक्षार्थी द्वारा। क्वेश्चन फोर है, भाषा सीखने का स्वाभाविक और मनोवैज्ञानिक क्रम है। तो क्या है, पढ़ना, सुनना, लिखना, बोलना, बोलना, लिखना, सुनना, पढ़ना, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना या उपरोक्त सभी। तो भाषा सीखने के चार कौशल होते हैं।
तो सबसे पहला कौन सा होता है? अब हमने कई बार इस पे, इसके बारे में डिस्कस भी किया है कि हमारे जो चार कौशल हैं एल एस आर डब्ल्यू, यानी सबसे पहले बच्चा क्या करेगा? सुनेगा, फिर बोलेगा, फिर पढ़ेगा और अंत में क्या करेगा? लिखेगा। तो यही मनोवैज्ञानिक क्रम है जिसे कि आपको हमेशा ही याद रखना है, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। क्वेश्चन फाइव देखिए, भाषा शिक्षण के सिद्धांत हैं। भाषा शिक्षण के सिद्धांत प्रेरणा का सिद्धांत है, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत है, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत है या उपरोक्त सभी। भाषा शिक्षण के सिद्धांत हैं। अब देखिए बच्चे क्या सोचते हैं कि शिक्षण जो है वो हम भाषा शिक्षण जो है हिंदी हो, सामाजिक अध्ययन हो, इनके क्वेश्चन बहुत इजी होंगे इसलिए हम उनको कर पाएँगे। लेकिन देखिए क्वेश्चन भी इजी होता है और उनके ऑप्शन भी इजी ही होते हैं, लेकिन हर क्वेश्चन का एक ही आंसर चूज करना है, तो इसीलिए प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। भाषा शिक्षण के सिद्धांत क्या है? प्रेरणा का सिद्धांत है, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत है, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत है या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी, क्योंकि हमारा एनसीएफ जो है वो यह कहता है कि भाषा शिक्षण का सिद्धांत की मोटिवेशन या करके सीखना और जो भी क्रियाएँ हैं वो वास्तविक जीवन से जोड़कर सिखाना, यही भाषा शिक्षण के सिद्धांत हैं। क्वेश्चन सिक्स देखिए, भाषा कौशल विकास किया जा सकता है। भाषा कौशल या भाषा दक्षता शुद्ध उच्चारण के माध्यम से, लिपि व वर्तनी का सही ज्ञान कराकर, शब्द रचना का ज्ञान कराकर या उक्त सभी प्रकार से। तो हमें क्या करना है? भाषा में दक्ष करना है बच्चे को। तो हम कैसे करेंगे उसका विकास? क्या हम शुद्ध उच्चारण करेंगे तो भाषा कौशल का विकास होगा, लिपि व वर्तनी का सही ज्ञान कराकर, शब्द रचना का ज्ञान कराकर या उक्त सभी। तो आंसर क्या होगा? ये सभी जो हैं वो भाषा दक्षता के विकास में कार्यरत रहते हैं। नेक्स्ट देखिए, रचना शिक्षण के मुख्य रूप होते हैं। रचना शिक्षण के मुख्य रूप होते हैं, पाँच होते हैं, तीन होते हैं, दो होते हैं या सात होते हैं। तो रचना शिक्षण के कितने रूप होते हैं आपको यह बताना है। तो इसका आंसर जो है वो सही होगा दो। रचना शिक्षण के दो रूप होते हैं, लिखित और मौखिक। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, सस्वर वाचन का अभ्यास कराने के लिए सबसे उपयुक्त साधन क्या है? आदर्श वाचन, अनुकरण वाचन, सामूहिक वाचन या पाठ्यपुस्तक वाचन। तो सस्वर वाचन यानी कि स्वर के साथ वाचन करने की प्रैक्टिस। तो इसका जो उपयुक्त साधन है वो होगा सामूहिक वाचन, ठीक है। इसका आंसर जो है वो ए नहीं होगा, सी होगा, ठीक है। ए क्या है? आदर्श वाचन जो शिक्षक करवा रहा है, अनुकरण वाचन जो बच्चे कर रहे हैं, लेकिन सामूहिक वाचन जो है उसमें सभी बच्चे जो हैं वो साथ में जब वाचन करते हैं तो यह सस्वर वाचन का अभ्यास कराने की सबसे उपयुक्त साधन है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नाइन, मौन वाचन कब शुरू करना चाहिए? ऑप्शन है तीसरी कक्षा से, चौथी कक्षा से, छठी कक्षा से या दूसरी कक्षा से। तो ये क्वेश्चन जो है वो आपके पहले आया हुआ है, अब भी आ सकता है, तो आपको यह पता होना चाहिए कि मौन वाचन जो है वो शुरू कब किया जाना चाहिए। तो उसकी जो आप देखिए छठी कक्षा से, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, साइलेंट रीडिंग किसकी रचना है? साइलेंट रीडिंग किसकी रचना है? डेचेंट की, स्मिथ की, ब्रायन की या पिंटर की? तो इसका आंसर क्या होगा? मौन वाचन यानी साइलेंट रीडिंग जो है वो किसकी रचना है? तो देखिए ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, तो इसका आंसर जो है वो होगा ब्राइन की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन, रेडियो की सीमाओं को कौन सा श्रव्य साधन दूर कर सकता है? ऑप्शन है ग्रामोफोन, लिंगवाफोन, टेप रिकॉर्डर या उक्त में से कोई नहीं। तो रेडियो की जो सीमाओं को, रेडियो संबंधी जो कमियाँ हैं उन्हें कौन सा श्रव्य साधन दूर कर सकता है? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा टेप रिकॉर्डर, क्योंकि रेडियो में हम एक बार सुनते हैं और फिर हम उसे दोबारा नहीं सुन पाते हैं, ठीक है, कोई भी वाचन होता है। लेकिन टेप रिकॉर्डर में हम उसे रिकॉर्ड कर सकते हैं और हम अपने पसंद के समय पर उसे सुन सकते हैं, ठीक है। तो रेडियो की जो सीमाएँ हैं उनको दूर करने वाला साधन है टेप रिकॉर्डर। तो इसके अलावा ग्रामोफोन, लिंगवाफोन, ये सभी जो है वो श्रव्य साधन हैं। लिंगवाफोन कैसा शैक्षणिक उपकरण है? तो ये क्वेश्चन आपके आया हुआ है, आपको ये पता भी होगा। लिंगवाफोन कैसा शैक्षिक उपकरण है? क्या यह दृश्य, श्रव्य, दृश्य श्रव्य या कोई नहीं? तो हमने अभी देखा लिंगवाफोन जो है वह एक श्रव्य साधन है, ठीक है। इससे उच्चारण संबंधी जो भी कमियाँ होती हैं उन्हें दूर किया जाता है सुनकर। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, जिस उद्देश्य के लिए परीक्षण तैयार किया गया है यदि वह उसकी पूर्ति करता है तो वह क्या कहलाता है? तो देखिए उसे वैध परीक्षण कहेंगे, विश्वसनीय परीक्षण कहेंगे, वस्तुनिष्ठ परीक्षण कहेंगे या विषयपरक परीक्षण कहेंगे। तो जिस उद्देश्य के लिए परीक्षण तैयार किया जाता है तो उसे क्या कहेंगे?
वैध परीक्षण, क्योंकि हम कहते हैं कि यदि यह परीक्षण जो है वो हमारे उद्देश्यों की पूर्ति कर रहा है तो इसका मतलब यह वैलिड है, यानी कि ये वैध परीक्षण है। और विश्वसनीय परीक्षण क्या होता है? जब हम कितनी भी बार उसका आंसर देने की कोशिश करें उसके चार ऑप्शन में, लेकिन आंसर जो है वो वही आए हर बार, इसका मतलब वह परीक्षण जो है वो विश्वसनीय है। और वस्तुनिष्ठ परीक्षण तो आप जानते ही हैं, जैसा कि आप एग्जाम में देते हैं कि एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन होते हैं और उसका एक ही उत्तर होता है। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन है, उपलब्धि परीक्षण निर्माण में समंकन योजना बनाने का उद्देश्य है। निर्णय संबंधी असंगति को दूर करने में सहायता प्रदान करना, प्रश्नों की संख्या निर्धारित करना, छात्रों की कठिनाइयों का निर्धारण करना या उक्त सभी। तो जो उपलब्धि परीक्षण है, अचीवमेंट टेस्ट, इसके निर्माण में समंकन योजना बनाने का उद्देश्य है। तो उसका जो उद्देश्य है वह होता है कि जो निर्णय संबंधी असंगति है उसको दूर करने में हेल्प करता है उपलब्धि परीक्षण, प्रश्नों की जो संख्या है उसे निर्धारित करता है और छात्रों की कठिनाइयों का निर्धारण भी करता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, उक्त सभी। सीसीई प्रणाली में ए वन ग्रेड कितने प्रतिशत अंक प्राप्त करने वाले छात्र को प्रदान की जाएगी? ऑप्शन देखिए 91 से 100, 81 से 90, 90 से 100 या 71 से 80। तो सीसीई प्रणाली में ग्रेड सिस्टम जो है वो प्रारंभ किया जा चुका है, ठीक है, जिससे कि बच्चों का आकलन जो है वह हो जाता है और इससे बच्चे जो हैं वो एक दूसरे से ये भी उन्हें परेशानी नहीं होती है कि उसके इतने मार्क्स कम आए या उसके इतने मार्क्स कम आए, क्योंकि ग्रेडिंग सिस्टम जो है वो इसीलिए लाभप्रद होता है, क्योंकि इसमें A one grade, A two grade या B one grade, B two grade इस टाइप से दिया जाता है। तो यहाँ पर पूछा है ए वन ग्रेड जो है वो कितने परसेंट अंक प्राप्त करने वाले छात्रों को प्रदान की जाएगी। तो इसका आंसर जो क्या होगा, 91 से यदि 100 मार्क्स आते हैं बच्चे के तो उसे ए वन ग्रेड जो है वो परसेंटेज मिलती है। नेक्स्ट है, सीबीएसई ने किस वर्ष दसवीं की बोर्ड परीक्षा से सतत एवं समग्र मूल्यांकन सीसीई प्रणाली लागू कर दी है? वर्ष 2010 से 11, वर्ष 2009 से 11, 10, वर्ष 2009 और वर्ष 2008। तो सीबीएसई ने दसवीं की बोर्ड परीक्षा से सतत और समग्र मूल्यांकन प्रणाली किस वर्ष से प्रारंभ कर दी? तो इसका आंसर जो है वो बिल्कुल यही है, वर्ष 2010 से, ठीक है, अप्रैल 2010 से ये संपूर्ण भारत में लागू कर दी गई। नेक्स्ट है सेवनटीन क्वेश्चन, उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य है। क्या होता है? छात्रों की त्रुटियों का पता लगाना, विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों का पिछड़ापन दूर करना या छात्रों की प्रगति का ज्ञान प्राप्त करना। तो अब तक तो आपको ये आंसर जो है पता चल गया होगा कि उपचारात्मक शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। तो इसका जो उद्देश्य होता है वो होता है कि छात्रों की कमियों का पता लगाकर और फिर उनके जो कमियाँ हैं उनको दूर करके उनके पिछड़ेपन को दूर किया जा सके, यानी उनका उपचार किया जा सके। और ए ऑप्शन है छात्रों की त्रुटियों का पता लगाना, ये तो हम निदानात्मक परीक्षण में करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन एटीन, उद्बोधन विधि का उपभेद नहीं है। तो कौन सा नहीं है? दृश्य विधान, अभिनय, कहानी या अनुवाद। तो देखिए उद्बोधन विधि का जो उपभेद है वो है दृश्य विधान, अभिनय और अनुवाद, लेकिन कहानी विधि जो है उद्बोधन विधि का उपभेद नहीं है। आगे देखिए, व्याकरण शिक्षा स्वतंत्र रूप से किस विधि से नहीं दी जा सकती? व्याकरण शिक्षा जो है वह स्वतंत्र रूप से किस विधि से नहीं दी जा सकती? भाषा संसर्ग विधि, आगमन विधि, निगमन विधि और पाठ्यपुस्तक विधि। ये सभी व्याकरण शिक्षण की विधियाँ हैं चारों। तो व्याकरण शिक्षा स्वतंत्र रूप से किस विधि से नहीं दी जा सकती? तो इसका जो आंसर है वो होगा पाठ्य पुस्तक विधि। इससे हम स्वतंत्र रूप से व्याकरण की शिक्षा जो है वह नहीं दे सकते। बाकी भाषा संसर्ग विधि, इससे व्याकरण की शिक्षा दी जाती है और यह व्याकरण की सबसे शिक्षण की सबसे बेहतर विधि मानी जाती है, क्योंकि इसमें व्याकरण जो है वह प्रत्यक्ष रूप से नहीं बल्कि पाठ पढ़ाते वक्त शिक्षक जो है वो जब भी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण जो शब्द आते हैं तो उनको उसी वक्त बच्चों को समझा देता है। तो यह है भाषा संसर्ग विधि, यानी यहाँ पर कोई भी जो सूत्र है वो उनको ज्ञान नहीं कराया जाता है विद्यार्थियों को। आगमन विधि, ये तो सभी जानते हैं कि यहाँ पर सरलता से पाठ जो है पढ़ाया जाता है और उसके बाद व्याकरण का ज्ञान दिया जाता है। निगमन विधि, इसमें सबसे पहले सूत्र जो है वो बताए जाते हैं और सूत्रों के आधार पर उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं। लेकिन पाठ्य पुस्तक विधि, पाठ्य पुस्तक विधि जो है वो व्याकरण शिक्षा जो है वो इसमें स्वतंत्र रूप से नहीं दी जाती है। नेक्स्ट देखिए, बी एस ब्लूम ने शिक्षा में कौन सा नवीन आयाम दिया है? बी एस ब्लूम ने शिक्षा में कौन सा नवीन आयाम दिया है? आंसर है हर्बर्ट उपागम, मूल्यांकन, आर सी ई एम या मॉरिसन उपागम। तो बी एस ब्लूम की जो टैक्सोनॉमी है उन्होंने शिक्षा में कौन सा नवीन आयाम जो है वो दिया है? तो इसका आंसर क्या होगा? मूल्यांकन, ठीक है। इवैल्यूएशन जो है वह उन्होंने नया आयाम जो है वो बी एस ब्लूम ने दिया है। इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.